तो आज की इस वीडियो में कैसे स्टीच करने वाले हैं वो देखेंगे सबसे पहले इसे खोल कर दुपट्टे को फोल्ड करते हैं वैसे ही इसके किनारों को चारो तरफ से फोल्ड कर लेना है उसके बाद जैसे हमने कटिंग कीती वैसे हम फेबरी को रखेंगे और इसके डोनों तरफ से किनारों को फॉल्ड करेंगे इसके बाद हमने को सॉल्डर कट करके सॉल्डर को भी सेम स्टीच कर लेना है फिर इसकी fitting game आपके according हम इसको stitch कर लेंगे और यह हमारी complete stitching होने के बाद यह final look है कैसा लगा कमेंट करके जरुबए